Hello everyone, welcome to my channel and today's topic is methods of emasculation. और मेथड्स ऑफ emasculation में हम लोग फर्स्ट मेथड देखेंगे हैंड emasculation, जो कि मैंने इसके पिछले वीडियो में दिखाया है, तो आप लोग वहाँ जाकर हैंड emasculation को समझ सकते हैं। और आज हम लोग देखेंगे सेकेंड मेथड जो कि है suction और वैक्यूम मेथड। और थर्ड मेथड है hot water treatment, fourth alcohol treatment, fifth cold treatment, sixth Rhind's method and seventh use of gametocytes. तो suction या फिर वैक्यूम मेथड क्या है? Suction method is used in species with small flowers. तो स्मॉल फ्लावर्स में suction मेथड क्यों करते हैं? क्योंकि इसमें हैंड emasculation पॉसिबल नहीं है। तो हैंड emasculation पॉसिबल नहीं है तो इसमें suction मेथड को प्रेफर किया जाता है और ये मेथड प्रिंसिपल ऑफ suction पे वर्क करता है। तो emasculation जो है suction मेथड वो कब किया जाता है? जनरली जब फ्लावर जस्ट ओपन हुआ हो मॉर्निंग टाइम, या फिर क्या करते हैं कि एंथेसिस के पहले, यानी फ्लावर के ओपन होने से पहले स्प्लाई स्पाइकलेट को स्पाइकलेट को क्लिप्ड ऑफ किया जाता है, उसको हटाया जाता है emasculation के पहले और फिर emasculation कराया जाता है। तो suction मेथड में हम क्या करते हैं कि इसमें suction होज या फिर माइन्यूट पिपेट का यूज़ करते हैं। तो इसमें एक थिन रबर या फिर ग्लास ट्यूब लेते हैं जो कि suction होज में अटैच्ड होता है। उससे हम क्या करते हैं कि फ्लावर का जो एंथर है उसको सक कराया जाता है, वहाँ से सक करा के हटाया जाता है। और एंथर जब हट हटा दिया गया तो यही तो emasculation है, रिमूवल ऑफ एंथर और स्टेमन और एंड्रोशियम जो कि मेल पार्ट है। तो suction मेथड में six panicles can be emasculated at a time. तो इसमें क्या है कि suction मेथड में सिक्स पेनिकल्स को एक साथ एमेस्कुलेट कराया जाता है। और हैंड emasculation से क्या होता था कि हंड्रेड फ्लावर्स को एक पर्सन जो है emasculation करा सकता है। हैंड emasculation के थ्रू हंड्रेड फ्लावर्स का emasculation पॉसिबल एक पर्सन के द्वारा। और वैक्यूम इमेस्कुलेटर में क्या होता है कि अगर हम सिक्स पर्सन को लें, सिक्स पर्सन ऑपरेट करें emasculation, तो क्या होगा कि three thousand to three thirty six hundred, मतलब तीन हज़ार से छत्तीस सौ फ्लोरेट्स को एक घंटे में emasculation कराया जा सकता है।
तो ये मेथड उतना तो इफ़िशियंट है नहीं, क्योंकि fifty percent self pollination can take place, है ना, क्योंकि मतलब उतना इफ़िशियंट नहीं है, क्योंकि कराने के बाद भी देखा जाता है कि सेल्फ पॉलिनेशन हो गया, तो इसलिए इसको ज़्यादा प्रीफर तो नहीं किया जाता है, लेकिन हाँ स्मॉल फ्लावर्स में यूज़ किया जाता है। अब हम लोग देखेंगे थर्ड मेथड, जो कि है hot water treatment. Hot water treatment में क्या किया जाता है कि पेनिकल जो होता है, पेनिकल्स इन थर्ड और fourth day of blooming are chosen as female parent. An hour or so before blooming the panicle is selected and underdeveloped and open spikelets are removed. क्या किया जाता है कि थर्ड या फिर फोर्थ डे में जो ब्लूमिंग हुआ है तो वैसे फीमेल पेरेंट के पेनिकल को चुना जाता है और, और उस पेनिकल को सेलेक्ट करके उसका स्पाइकलेट हटाया जाता है। और स्पाइकलेट हटाने के बाद क्या किया जाता है कि टीलर जो है, टीलर को बेंड किया जाता है ताकि, और हाँ ध्यान रखना है कि वो ब्रेक ना हो, और उसको टीलर को बेंड करा के hot water में डालना है। hot water किसमें है? इन अ थर्मस बॉटल। तो हम लोग देखेंगे सेटअप। तो सेटअप तैयार किया जाता है, इसमें थर्मस प्लास, फ्लास्क में hot water लिया जाता है, जिसका कि temperature generally forty to forty four degree Celsius रहता है, और उसको हम लोग पेनिकल को उसमें इमर्स्ड कराते हैं for a period of five to ten minutes. पाँच से दस मिनट के लिए उसमें हम लोग डाल कर रखते हैं। देखिए मैंने दिखाया है hot water treatment को, थर्मस फ्लास्क लिया है जिसमें कि एक थर्मामीटर लगा हुआ रहेगा जो कि टेम्परेचर को मेंटेन, टेम्परेचर ज़्यादा है कम हो उसको देखने के लिए थर्मोमीटर लगा रहता है। और यहाँ देखिए कि पेनिकल जो है, पेनिकल को डाला गया है थर्मस फ्लास्क के अंदर, मेटेलिक कंटेनर जो है उसके अंदर डाला गया है। And pollen grains are more sensitive than female reproductive organ to both genetic and environmental factors. तो पॉलन ग्रेन जो होता है तो वो जेनेटिक फैक्टर से भी सेंसिटिव होता है और इन्वायरमेंटल फैक्टर से भी। तो यहाँ ध्यान रखना है कि हर क्रॉप का जो है टेम्परेचर सहने की कैपेसिटी जो होती है वो अलग अलग होती है, कितने पे कितना तक वो विथस्टैंड कर सकता है। तो in case of hot water emasculation the temperature of water and duration of treatment vary from crop to crop, it is determined for every species. तो हर स्पीसीज के लिए अलग अलग टेम्परेचर रखा जाता है थर्मस फ्लास्क के अंदर जो वाटर है उसका। तो यहाँ देखना है कि बहुत ज़्यादा टेम्परेचर ना हो ताकि वो जो हमारा फीमेल फीमेल पार्ट को तो हम लोग रहने दे रहे हैं उसको नुकसान ना पहुँचाए। उसके टेम्परेचर को ऐसे मेंटेन करके रखना है। अब नेक्स्ट देखेंगे कि जो जैसे कि सॉर्गम के लिए देखना है तो सॉर्गम के लिए ऐसा देखा गया है कि 42 to 48 degree Celsius for 10 minutes is found to be suitable. Sorghum के लिए क्या करते हैं कि उसके पेनिकल को 10 मिनट के लिए थर्मस फ्लास्क के अंदर डालते हैं, जिसके अंदर का जो वाटर है उसका टेम्परेचर है 42 to 48 degree Celsius. और वही राइस के केस में 40 to 44 degree Celsius prefer किया जाता है टेम्परेचर, और उसको भी 10 मिनट तक रखते हैं। तो हम लोगों ने क्या देखा कि hot water is generally carried in thermos flask and whole inflorescence is immersed in hot water. और it is better method of emasculation than suction method and cold water treatment. या ये याद रखना है कि जो सक्शन मेथड है और फिर cold water treatment जो हम लोग आगे देखेंगे उससे ज़्यादा बेटर है। अब हम लोग का नेक्स्ट मेथड है alcohol treatment. तो alcohol treatment ज़्यादा हम लोग यूज़ नहीं करते हैं, इसको ज़्यादा यूज़ नहीं किया जाता है। इसमें क्या किया जाता है कि immerse the inflorescence in alcohol of suitable concentration for a brief period followed by rinsing with water. जो इन्फ्लोरेसेंस है उसको alcohol का एक सुटेबल कंसंट्रेशन लिया जाता है, उसमें इमर्स्ड कराया जाता है, उसमें डुबोया जाता है और फिर उससे निकाल कर हम क्या करते हैं, वाटर में डालते हैं। तो ऐसा देखा गया है कि जो alcohol है वो जो पॉलन ग्रेन है उसको किल कर देता है। तो emasculation में वही हम लोगों को क्या करना है, एंथर को हटाना है, तो वही कर रहा है यहाँ पे। In Lucerne the inflorescence immersed in 57% alcohol for 10 second was highly effective. ऐसा देखा गया है कि लूसर्ने जो है <clears throat> में inflorescence immersed in 57% alcohol for 10 second was highly effective. It is better method of emasculation than suction method. ऐसा देखा गया कि सक्शन से ज़्यादा अच्छा alcohol treatment को माना गया है। नेक्स्ट मेथड है cold treatment. तो cold treatment जो है emasculation वो hot water treatment की तरह ही है। तो cold treatment में भी क्या करता है कि kills the pollen grains without damaging gynoecium. इसमें भी कोल्ड वाटर जो है पॉलन ग्रेन को किल करने के लिए यूज़ किया जा रहा है, लेकिन वो गाइनोशियम को कोई नुकसान नहीं पहुंचा रहा है। In case of rice treatment with cold water 0.6 degree Celsius kills the pollen grain without affecting the gynoecium. यहाँ जो कोल्ड वाटर ले रहे हैं उसका टेम्परेचर कितना है, 0.6 डिग्री सेल्सियस। तो ऐसा देखा गया कि राइस में 0.6 डिग्री सेल्सियस अगर कोल्ड वाटर लेते हैं तो राइस के पॉलन ग्रेन को किल कर दे रहा है ये cold water without affecting the gynoecium, और गाइनोशियम को कोई हार्म नहीं पहुंचा रहा है। This is less effective than hot water treatment. Hot water treatment से कोल्ड वा-, cold treatment को लेस इफेक्टिव माना गया है। हमारा नेक्स्ट मेथड है Rhind's मेथड। तो इसमें भी हम लोग hot water का ही यूज़ कर रहे हैं। तो एक बार हम लोग देख लेते हैं कि Rhind's मेथड में क्या किया जाता है। In this method hot water is kept in the flask and it is poured outside. After pouring out water inside of the flask will be warm and humid. The panicle to be emasculated will be inserted into the flask and kept for some time. Due to high temperature and humidity, the spikelets will get opened and the anthers are exposed, which can be removed with the help of forceps. तो क्या कर रहे हैं हम लोग यहाँ पर कि hot water लिया जा रहा है एक फ्लास्क में और उसको हम लोग पोर्ड आउटसाइड, उसको हम लोग hot water को बाहर की तरफ फेंक देते हैं। और जब वाटर को बाहर डाल फेंका जाता है तो फ्लास्क के अंदर क्या होता है, वार्म एंड ह्यूमिड कंडीशन होता है। टेम्परेचर उसका ज़्यादा था तो वार्म है और ह्यूमिड एटमॉस्फेयर हो जाता है फ्लास्क के अंदर। तो वार्म और ह्यूमिड एटमॉस्फेयर क्या करता है कि जो फ्ला-, फ्लास्क के अंदर जो पेनिकल डाला गया था मतलब हम लोग जब वार्म और ह्यूमिड कंडीशन वहाँ क्रिएट हो जाता है फ्लास्क के अंदर तो पेनिकल को emasculation के लिए फ्लास्क के अंदर डाला जाता है थोड़ी देर के लिए। तो हाई टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी के कारण क्या होता है कि स्पाइकलेट खुल जाते हैं और एंथर जो है वो एक्सपोज हो जाता है। स्पाइकलेट खुला तो एंथर एक्सपोज होगा ही, और एंथर जब एक्सपोज हुआ तो हम क्या करते हैं, फोर्सेप्स की हेल्प से उसको रिमूव कर देते हैं। तो यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि फोर्सेप्स का यूज़ किया गया, तो आप इसको बोल सकते हैं कि ये हॉट hot water भी यूज़ किया गया, फोर्सेप्स भी यूज़ किया गया, तो Hand emasculation, हाँ एक टाइप का Hand emasculation बोल सकते हैं आप, लेकिन कि यहाँ पर हम लोग hot water का यूज़ मतलब ह्यूमिड और हाई टेम्परेचर का यूज़ कर रहे हैं ताकि स्पाइकलेट खुले। और वहाँ पे हम लोग Hand emasculation में क्या करा रहे थे, Hand emasculation में हम hot water का यूज़ नहीं करते थे, ऐसा इन्वायरमेंट क्रिएट नहीं करते थे। वहाँ पे मैनुअली क्या किया जाता था कि स्पाइकलेट को हटाया जाता था या फिर एंथर को कट करके हटाया जाता था। यहाँ पर क्या कर रहे हैं कि यहाँ पे हम लोग स्पाइकलेट को खुद नहीं हटा रहे हैं, वैसा इन्वायरमेंट क्रिएट कर रहे हैं फ्लास्क के अंदर ताकि स्पाइकलेट खुल जा रहा है और फिर हम लोग फोर्सेप्स की हेल्प से एंथर को रिमूव कर रहे हैं। अब हमारा नेक्स्ट मेथड है यूज़ ऑफ गैमेटोसाइड और केमिकल हाइब्रिडाइजेशन एजेंट्स। सॉरी यहाँ पे एजेंट्स होगा, जिसको कि शॉर्टकट में सी एच ए बोला जाता है, केमिकल हाइब्रिडाइजेशन एजेंट। तो यहाँ पर गेमीटोसाइड का यूज़ क्या किया जाता है कि मेल गेमीट को किल करने के लिए किया जाता है without affecting the female gamete. मतलब मेल गेमीट का यूज़ को किल करा रहे हैं गेमीटोसाइड की हेल्प से। गेमीटोसाइड नाम से ही पता चल रहा है कि गेमीट को किल करने के लिए यूज़ किया जाता है, गेमीट को किल करता है गेमीटोसाइड, है ना। तो gametocide kills the male gamete without affecting the female gamete. तो इसके कुछ कुछ एग्जाम्पल दिया हुआ है यहाँ पर, जैसे ethrel, sodium methyl arsenate, zinc methyl arsenate, ये राइस में यूज़ किया जाता है। ये जो गेमेटोसाइड है इनका यूज़ राइस में emasculation कराने के लिए किया जाता है। और कॉटन वीट में मैलिक हाइड्राजाइड का भी यूज़ किया जाता है।